Ssc stenographer grade C D test series प्रतिलेखन संख्या 10, कुल शब्द 1012, गति 100 शब्द प्रति मिनट। Be ready, 3 2 1 start. पिछले साल अगस्त में छत्तीसगढ़ के सरगुजा जिले में 100 से अधिक महिलाओं ने महिला नसबंदी या ट्यूबेक्टोमी ऑपरेशन करवाए। इनमें से बहुसंख्य आदिवासी महिलाएं थीं। भले ही अविश्वसनीय लगे, पर सभी 101 वंध्याकरण ऑपरेशन एक सर्जन ने 8 घंटे के समय में एक छोटे सामुदायिक केंद्र में किए। ये ऑपरेशन केंद्र सरकार के राष्ट्रीय परिवार कल्याण कार्यक्रम के दिशा निर्देशों के उलट थे, जिसके अंतर्गत एक डॉक्टर एक दिन में अधिकतम 30 वंध्याकरण कर सकता है। इस पर राज्य सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने कारण बताओ नोटिस जारी कर पूछा कि ऐसा क्यों किया गया। विराम। इस पर संबंधित डॉक्टर का जवाब था कि उस पर ऐसा करने के लिए ग्रामीणों ने दबाव डाला था। उन्होंने बताया कि ग्रामीण इसके लिए लंबी यात्रा कर वहां आए थे और उनके लिए दोबारा आना कठिन था, इसलिए सारी महिलाओं के ऑपरेशन एक ही दिन कर दिए गए। सौभाग्य से सभी महिलाएं इस व्यापक वंध्याकरण अभियान में सुरक्षित रहीं। वे सौभाग्यशाली थी कि इस मामले में इतिहास नहीं दोहराया गया, क्योंकि कई बार वंध्याकरण ऑपरेशन से महिलाओं की मौतें तक हो गई थी। महिला व स्वास्थ्य पर काम करने वाले सामा संसाधन समूह जन स्वास्थ्य अभियान तथा मातृ स्वास्थ्य एवं मानवाधिकारों पर नेशनल अलायंस के अनुसार इस ऑपरेशन आयोजन के अंतर्गत मरने वाली महिलाएं आदिवासी व ओबीसी समुदाय थी। पैरा। इस तथ्य के बावजूद महिलाएं वंध्याकरण ऑपरेशन के लिए तैयार हो जाती हैं कि इसके लिए घंटों तक प्रतीक्षा करनी पड़ती है तथा इसमें अनेक जोखिम होते हैं। इससे महिलाओं पर गर्भ निरोध व अपने परिवारों के नियोजन के लिए लगातार पड़ने वाला दबाव और बोझ स्पष्ट होता है।
चूँकि पुरुष परिवार नियोजन की जिम्मेदारी से दूर भागते हैं, इसलिए महिलाओं को अवांछित गर्भ से बचने के लिए स्थायी गर्भ निरोध उपाय अपनाना पड़ता है। नवीनतम राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण से पता चलता है कि महिला बंध्याकरण पिछले पाँच साल में बढ़ा है। शहरी क्षेत्रों की तुलना में ग्रामीण क्षेत्रों में ज़्यादा महिलाएं बंध्याकरण या महिला नसबंदी कराती हैं। हालांकि अभी सर्वेक्षण आंकड़ों में छत्तीसगढ़ शामिल नहीं है, पर इसकी संभावना नहीं है कि राज्य अपनी खराब छवि से मुक्त हुआ है। यह राज्य राष्ट्रीय औसत की तुलना में ज़्यादा महिला नसबंदी के लिए कुख्यात है। पैरा उपयुक्त व उपलब्ध गर्भ निरोध विधियों के बारे में महिलाओं की यौन व प्रजनन स्वास्थ्य जानकारी की कमी तथा सेवाओं की सीमित पहुंच के कारण उन पर जोखिम बढ़ जाता है। महिलाओं के पास गर्भ निरोध के बारे में बहुत कम या कोई सूचना नहीं होती है, जिससे वे इनके लाभ व पार्श्व प्रभावों के बारे में नहीं समझ पाती हैं। पॉपुलेशन रिसर्च इंस्टीट्यूट के एक अध्ययन के अनुसार इसी कारण तीन महिलाओं में से एक से बंध्याकरण ऑपरेशन के पहले समुचित सूचना के आधार पर सहमति नहीं प्राप्त की जाती है। भारी संख्या में अवांछित गर्भ महिलाओं व लड़कियों के मूल मानवाधिकार संरक्षण में दुनिया की विफलता का संकेत है। अनुमान है कि वैश्विक स्तर पर गर्भ से बचने के लिए लगभग दो सौ सत्तावन मिलियन महिलाएं गर्भ निरोध के सुरक्षित व आधुनिक तरीके नहीं अपनाती हैं। उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार सभी महिलाओं की लगभग चौथाई महिलाएं यौन संबंध के लिए ना नहीं कह पाती हैं। भारत में भी महिलाओं को अपने शरीर पर नियंत्रण के अधिकार व इसका माध्यम नहीं है। अनेक अध्ययनों से पता चलता है कि अवांछित गर्भ का माताओं के शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, जो विनाशकारी हो सकता है तथा अक्सर उनको तथा परिवारों को अपनी जेब से भारी खर्च करना पड़ता है।
अनेक महिलाएं अवांछित गर्भ से मुक्ति पाने के लिए गर्भपात का रास्ता अपनाती है। विराम। हालांकि चिकित्सीय गर्भ समापन कानून उन्नीस सौ इकहत्तर के अनुसार देश में गर्भपात वैध है और बहुसंख्य ग्रामीण व गरीब महिलाएं इस सुविधा के लिए प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पीएचसी जाती हैं, लेकिन केवल कुछ ही पीएचसी गर्भपात सुविधाएं देती हैं। बिहार में केवल पाँच प्रतिशत पीएचसी तथा उत्तर प्रदेश में केवल चार प्रतिशत ही गर्भपात सुविधाएं देती हैं। पूर्वाग्रह व भेदभाव के साथ सुरक्षित चिकित्सा सेवाओं तक खराब पहुंच के कारण महिलाएं मजबूरी में असुरक्षित तरीके अपनाती है। लगभग सड़सठ प्रतिशत गर्भपात असुरक्षित होते हैं तथा रोज असुरक्षित गर्भपात संबंधी कारणों से आठ महिलाओं की जान चली जाती है। हालांकि उत्साहवर्धक रूप से राष्ट्रीय मातृ मृत्यु अनुपात एमएमआर दो हज़ार सोलह अट्ठारह में प्रति एक लाख जन्म पर एक सौ तेरह से घटकर दो हज़ार सत्रह उन्नीस में एक सौ तीन रह गया है, लेकिन असुरक्षित गर्भपात देश में मातृ मृत्यु का सबसे बड़ा कारण बना हुआ है और यह माताओं में बीमारी का बड़ा कारण है। यह सात राज्यों राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, ओडिशा व असम के लिए भारी चिंता का कारण है, जहां एमएमआर एक सौ तीस या अधिक बना हुआ है। महिला अधिकारों के संरक्षण व संवर्धन तथा भारत में सुरक्षित गर्भपात तक पहुंच के लिए कार्यरत एक सौ दस व्यक्तियों व संगठनों के नेटवर्क प्रतिज्ञा के अनुसार ऐसे मामलों की संख्या बढ़ रही है जहां अदालतों में गर्भपात की प्रार्थना करनी पड़ती है। मई दो हज़ार उन्नीस से अगस्त दो हज़ार बीस तक विभिन्न उच्च न्यायालयों में दो सौ तैंतालीस गर्भपात मुकदमे दायर हुए हैं, जबकि इसके पहले तीन साल में इनकी संख्या एक सौ पचहत्तर थी। प्रतिज्ञा अभियान की सलाहकार अनुभा रस्तोगी के अनुसार इससे स्पष्ट होता है कि देश में सुरक्षित व विधिक गर्भपात के लिए बहुत कुछ करना अभी बाकी है। हालांकि कमियां दूर करने के कुछ प्रयास हुए हैं। प्रतिज्ञा के निकटतम एमटीपी।
सेवा प्रदाता का पता लगाने के लिए आधिकारिक डेटाबेस तैयार करने के लिए क्राउडसोर्सिंग की है। एशिया सेफ अबॉर्शन पार्टनरशिप ने अपने एनजीओ सहभागियों मासूम व इसिया के साथ अभियान चलाकर अनेक हाशियाकृत समुदायों का पता लगाया, जिनकी सुरक्षित गर्भपात तक पहुंच नहीं थी। विराम। भारत में यूएनएफपीए की प्रतिनिधि एंड्रिया वेजनर के अनुसार भारत में यूएनएफपीए अनेक एनजीओ व सरकार के साथ मिलकर गर्भपात से जुड़े पूर्वाग्रहों व नकारात्मक सामाजिक मानकों के खिलाफ अभियान चल रहा है। इन प्रयासों से कुछ राहत मिली है, लेकिन जब तक महिलाओं के पास समुचित साधन नहीं होंगे तथा उनको यौन हिंसा व प्रजनन दबावों का सामना करना पड़ेगा, तब तक अवांछित गर्भ की समस्या बनी रहेगी। अवांछित गर्भ में जेंडर असमानता एक प्रमुख तत्व है। जब तक जेंडर समानता सुनिश्चित करने के समुचित प्रयास नहीं होते हैं, तब तक अवांछित गर्भ के कारण पैदा मानवाधिकार संकट महिलाओं की जान लेता रहेगा। धन्यवाद। सो फ्रेंड्स, यह थी हमारी आज की Ssc stenographer Grade C और डी की टेस्ट सीरीज़ की हिंदी डिक्टेशन, जो कि 100 शब्द प्रति मिनट की गति से बोली गई थी। आशा करते हैं आप सभी को डिक्टेशन पसंद आई होगी और ऐसी ही बहुत ही महत्वपूर्ण डिक्टेशंस लेने के लिए डेली हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद। और दोस्तों, इस डिक्टेशन का पीडीएफ आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।